तो इलेक्ट्रोड पोटेंशियल, इलेक्ट्रोड पोटेंशियल कल बता दिया था कि क्या था, मेटल इलेक्ट्रोड के चारों जो होता है। इसमें दो पोटेंशियल हो गया, एक ऑक्सीडेशन पोटेंशियल, इलेक्ट्रोड पोटेंशियल बताया था, इलेक्ट्रोड लोगे यहाँ पे इलेक्ट्रॉन्स आ जाते हैं, यहाँ पे सॉल्यूशन डालोगे तो यहाँ पे जहाँ तक सॉल्यूशन है इसके आसपास चार्ज आ गया, जैसे M N N plus, M N plus, ये दोनों में एक सिलेंड्रिकल पोटेंशियल आता है, उसको हम लोग इलेक्ट्रोड पोटेंशियल बोलते हैं। ये जो वोल्टेज डेवलप होता है वी, ये इलेक्ट्रोड पोटेंशियल है। अब इलेक्ट्रोड पोटेंशियल में दो पॉइंट है, कौन सा, ऑक्सीडेशन पोटेंशियल और दूसरा है रिडक्शन पोटेंशियल। उसको बोलोगे ओपी, ये आरपी करके लिखेंगे, oxidation potential and reduction potential. जैसे कि जेड एन सॉलिड से जेड एन टू प्लस और टू इलेक्ट्रॉन गया, तो ये हाफ सेल रिप्रेजेंटेशन है। हाफ सेल मतलब या तो ऑक्सीडेशन या रिडक्शन। तो ये हाफ सेल रिप्रेजेंटेशन किसका, ऑक्सीडेशन का है, तो ये oxidation potential, zinc is oxidise, Zn is oxidised to Z N two plus, और यहाँ वो एक्वस कंडीशन में चला गया, वो यही होगा। ये क्या होगा, ई जेड एन से Z N two plus is oxidation potential, और इसका ऑपोजिट लिखेंगे E Z N two plus से जेड एन, तो इसी का ऑपोजिट कहलाएगा, वो कहलाएगा रिडक्शन पोटेंशियल। मतलब उसको रिड्यूस करके दिखा रहे हैं ना कि जेड एन टू प्लस से जेड एन जा रहा है, ये क्या है, रिडक्शन। तो दोनों एक दूसरे का क्या होता है, E reduction potential is equal to E, negative of the oxidation potential है, यही होगा। ओके, अब ई नॉट की बात करें, मतलब ये स्टैंडर्ड हो गया, तो स्टैंडर्ड क्या था, ई नॉट की बात करें जेड एन से जेड एन टू प्लस तो ये स्टैंडर्ड स्टैंडर्ड याद होगा थर्मोडायनेमिक्स में जो था वही है। ऑक्सीडेशन पोटेंशियल ऑफ़ जिंक इसके लिए क्या होगा, ये कंसंट्रेशन जो होगा, सबका कंसंट्रेशन तुम्हें वन मोलर करना पड़ेगा। कंसंट्रेशन तुम्हें वन मोल करना पड़ता है मतलब Z N two plus one molar होगा और कोई गैस है तो उसका प्रेशर वन एटीएम लेना पड़ता है। अब उसको हम लोगों ने वन बार कर दिया, यही है ना? ओके तो ई नॉट जेड एन से जेड एन टू प्लस हो गया। नेक्स्ट में क्या हो गया? अब ई नॉट लिखे इस तरह से सी you two plus से सी यू ये क्या है? इधर सीधा जा रहा है तो रिडक्शन है। और नॉट हो गया तो क्या हो गया? ये स्टैंडर्ड को रिप्रेजेंट करता है नॉट मतलब स्टैंडर्ड। तो स्टैंडर्ड मतलब क्या हो गया? जब सारे कंसंट्रेशन को वन मोलर ले लो मतलब सी you plus को वन मोलर कर दें तो ये होगा स्टैंडर्ड रिडक्शन पोटेंशियल। मतलब जिंक के इलेक्ट्रोड को ZnSO4 में डाला जाए और concentration ZnSO4 one molar हो गया, तो वहाँ जो पोटेंशियल है वो स्टैंडर्ड पोटेंशियल कहलाएगा। ऑक्सीडेशन लिखोगे तो ऑक्सीडेशन, रिडक्शन लिखना चाहो तो रिडक्शन पोटेंशियल, वो तो अपने ऊपर है क्या लिखना है, तो और आगे समझ में आता जाएगा। तो ई नॉट मतलब बस कंसंट्रेशन वन मोलर रखना। अब standard oxidation potential is equal to what? Minus standard reduction potential. Example एक डेटा देखेंगे हम लोग, E naught C U two plus से कॉपर, ये होता है zero point three four volt, तो ये कहलाएगा नॉट है इसलिए स्टैंडर्ड रिडक्शन पोटेंशियल। रिडक्शन क्यों हो गया? सी you two plus से सी यू लिखा हम लोगों ने, और ये क्या हो गया ऑक्सीडेशन के लिए उसका, ओके ये S O P standard reduction potential example. अब ई नॉट सी यू से सी you two plus लिखना पड़ा, तो ये क्या हो गया इधर से इधर जाने में ऑक्सीडेशन।
उल्टा रिएक्शन हो गया तो ये कहलाएगा स्टैंडर्ड, ये वैल्यू इसी का माइनस होगा, minus zero point three four volt. ये plus zero point three four है तो ये इसी का माइनस होगा, क्योंकि ये रिडक्शन पोटेंशियल था तो ये ऑक्सीडेशन है, और ये कौन सा कहलाएगा, ई नॉट है, इसलिए स्टैंडर्ड कहलाएगा, स्टैंडर्ड ऑक्सीडेशन पोटेंशियल। ओके, तो ये हो गया standard oxidation potential. Next, next page पे जाओ तो ईएमएफ ऑफ अ सेल और सेल पोटेंशियल वो कैसे रिप्रेजेंट करेंगे हम लोग, तो ये है EMF of a cell, EMF of a, EMF of a cell वो कैसे डिफाइन करेंगे। यहाँ तक सब क्लियर होगा, कोई डाउट नहीं भेजा किसी ने ना? नहीं, डाउट नहीं, मार्क्स भेजे तुम लोगों ने। अनुराग 84, आयुष 70, कौशल 76। फिजिक्स बहुत अच्छा जा रहा है तुम लोग का, इट्स गुड। कोई एक टॉपिक इतना स्ट्रांग रहे कि 100 के करीब ला दो, काम हो जाता है वो। Okay, EMF of a cell क्या डिफाइंड है, ये मैक्सिमम वोल्टेज है दैट कैन बी ऑब्टेन्ड, है ना। अब इसका फिजिक्स में और अच्छा डेफिनेशन पढ़ोगे, फिजिक्स में ये ईएमएफ बहुत डिटेल में आएगा, हम लोग को इसका बस शॉर्ट ये जानना है कि मैक्सिमम वोल्टेज जो होता है वो होता है ये। अब सेल पोटेंशियल क्या होता है, in general E cell is less than EMF of a cell. EMF तो मैक्सिमम वोल्टेज है, ई सेल उससे कम ही आता है। कैसे वो फिजिक्स में आएगा, ये पॉइंट इधर नहीं आने वाला है।
सेल पोटेंशियल क्या होता है? Is measured quantity in close circuit. वो एक वैल्यू आएगा equal to E naught minus I R करके, वो सब उधर आता है फिजिक्स में, मुझे याद आ रहा है सब। तो cell potential is measured quantity in what close circuit and depends upon the experimental condition, उस पर डिपेंड करेगा। बट यहाँ पे हम लोग सेल पोटेंशियल ईएमएफ सबको एक मान के चलेंगे। ये जो तीन पॉइंट हो गया ना, ये फिजिक्स के लिए ज्यादा वैलिड है, हम लोग के लिए सबको एक मान के चलोगे। और लिखा भी है हमारे लिए दोनों एक ही बात है, cell potential and EMF chemistry के लिए सेम है, जैसे मास और वेट सेम है। फिजिक्स में जाओगे तो इसमें डिटेल में जाता है, इसको सेम मान के चलेंगे, एज्यूम फॉर केमिस्ट्री पर्पस, है ना। अब ई नॉट सेल हम निकालते हैं कि ई नॉट आता कैसे। देखो तो एक डैनियल सेल ले लें। डैनियल सेल में क्या था रिप्रेजेंटेशन, लेफ्ट साइड में जिंक था, इधर Z N S O four था, यहाँ सी यू एस ओ फोर का सॉल्यूशन, यहाँ कॉपर था। तो ये क्या था, लोन वर्ड यहाँ पे था, एल ओ एन। लेफ्ट साइड में ऑक्सीडेशन, वो एनोड, ये निगेटिव, और यहाँ पे क्या हो जाएगा इसका रिडक्शन हो जाएगा, लेफ्ट राइट, राइट में रिडक्शन, कैथोड, और ये पॉजिटिव। तो लोन वर्ड में चले, एनोड पे क्या रिएक्शन होगा, एनोडिक रिएक्शन मतलब ऑक्सीडेशन। ऑक्सीडेशन किसका होगा, जेड एन होगा। जेड एन सॉलिड क्या देता है, Z N two plus aqueous plus two electron. अब इसका एक टेबल आता है, बुकलेट में देखोगे, बुकलेट होगा तो देखो एक स्टैंडर्ड ऑक्सीडेशन रिडक्शन पोटेंशियल का एक टेबल है, वहाँ पे इसका एक वैल्यू दिया होगा। ई नॉट जेड एन से जेड एन टू प्लस जाने के लिए क्या ऑक्सीडेशन पोटेंशियल है ना, ऑक्सीडाइज कर रहे हैं, और ये वैल्यू आता है zero point seven six volt. E naught R P equal to minus E naught O P. हाँ, अप टू नेक्स्ट इक्वेशन आने वाला है, राइट। पीपल तुम इस मीटिंग में हो, तुम्हारा मार्क्स क्या आया था मेंस एडवांस में? अच्छा ये लेसन ही नहीं है electrochemistry, ये तो मांगना पड़ेगा फिर। यूनिट सिक्स सेवन दिया था उसमें नहीं है ये। फाइव electrochemistry हो भी नहीं सकता, सिक्स सेवन एट, अच्छा नाइन टेन में है क्या? यूनिट एट में है, अच्छा हाँ एट में होगा। फिजिकल का यूनिट एट दिया है ना? नहीं फिजिकल सब इधर ही होगा, सेवन एट नाइन वगैरह में ही होगा, फोर फाइव साइड ऑर्गेनिक होना चाहिए वो सब। एट में है, ओके। हाँ, तो यूनिट एट देख सकते हो, उसमें दिख जाएगा तुम्हें।
मैंने ये भेजा था ना पीडीएफ सबका। हाँ पीडीएफ है ना? ओके। हाँ तो उससे देखना। उसमें यूनिट एट में जाओगे तो जेड एन से जेड एन टू प्लस का एक टेबल बना हुआ है, वो ऐसे होगा। अच्छा किसी ने और डाउट पूछा था कुछ? वो क्या था? हम्म, वो not physical Anurag E naught reduction potential is equal to minus E naught oxidation potential हाँ दोनों का ऐड कर दो तो ज़ीरो होगा। वो सही है। ई not Z N two से प्लस से जेड एन और ये सबसे। हाँ मतलब ये ओपी है। ओपी कितना है? ज़ीरो पॉइंट सेवन सिक्स और इसी का आरपी लिखो तो minus zero point seven six दोनों ऐड करोगे तो ज़ीरो ही आएगा। ये ई नॉट किसका हो गया? जैसे कि ई नॉट तुम्हें जेड एन से जेड एन टू प्लस देना होगा। तो ये ऑक्सीडेशन है, ये ऑक्सीडेशन पोटेंशियल हुआ ना? तो ये ऑक्सीडेशन पोटेंशियल ये zero point seven six volt और ई नॉट जब वापस करोगे जेड एन टू प्लस से जेड एन कहीं रिएक्शन लिखना पड़ा रिडक्शन में तो वहाँ रिडक्शन पोटेंशियल रहेगा तो वो वैल्यू इसका अपोजिट होता है। तो अभी दोनों ऐड करोगे तो ज़ीरो ही आएगा। ओके बट अभी का पॉइंट हम लोग का ये नहीं है। हाँ तो एनोड पे ये रिएक्शन हुआ। कैथोड पे जो होगा वो अलग है। कैथोड पे कौन सा है? रिडक्शन होगा। रिडक्शन कैसे होगा? ये इधर से इधर आया जेड एन से जेड एन टू प्लस और ये सी यू टू प्लस से सी यू गया। तो इस पे क्या रिएक्शन होगा? C U two plus aqueous plus two electron it gives out copper तो इसका जो वैल्यू होगा ई नॉट ये रिडक्शन है। E naught C U two plus से सी यू इसका एक टेबल दिया हुआ है स्टैंडर्ड रिडक्शन पोटेंशियल जैसे वेपर फ़ेज़ का वेपर प्रेशर का एक टेबल आता है, इसका एक टेबल आता है तो देखोगे तो उसमें 0.34 वोल्ट दिया होगा। रिडक्शन पोटेंशियल का स्टैंडर्ड रिडक्शन पोटेंशियल का एक टेबल है इलेक्ट्रोकेमिकल सीरीज़ बोलते हैं उसे। वहाँ पे डेटा दिया हुआ है। और तुम्हें सेल रिएक्शन कैसा आएगा? दोनों रिएक्शन मिलकर सेल रिएक्शन होगा। सेल रिएक्शन क्या है? Z N Z N two plus में जाएगा C U two plus C U में जाएगा तो धीरे धीरे जेड एन टू प्लस का कंसेंट्रेशन यहाँ बढ़ते जाएगा। जेड एन टू प्लस यहाँ पे वन मोलर था। यदि ये वन मोलर था तो धीरे धीरे बढ़ते बढ़ते one point one one point two ऐसे होते जाएगा। C U S O four one molar है। पेज नंबर वन वन ज़ीरो पे है क्या मोबिन? ओके वन वन ज़ीरो देखो। सी यू टू प्लस से सी यू जा रहा है तो सी यू टू प्लस यदि वन मोलर था तो धीरे धीरे कम होते जाएगा ये। सी यू टू प्लस चलते जाएगा ना तो zero point eight zero point seven तो पेज नंबर वन वन ज़ीरो पे एक बार देख लो सब।
Electrochemistry से हाँ। Electrochemical series page number one one zero पे है, देखो तो मूवी ने जैसे वाला। एग्ज़ाम में बस नर्न्स्ट इक्वेशन है ना। अप टू नर्न्स्ट इक्वेशन मतलब मेन पार्ट हो गया, तीन सेशन बाकी दो छोटे पार्ट और इजी पार्ट है। मतलब मेन इलेक्ट्रोकेमिस्ट्री है तो इसको हम बस नर्न्स्ट इक्वेशन मत बोलो। ये कोरोना से भी डेंजरस है। कोरोना से तो सब बच जाएँगे। इलेक्ट्रोकेमिस्ट्री से बचना डिफ़िकल्ट है। बिल्कुल लर्न नहीं करना उसे। एक टेबल बना हुआ वो समझना है। और टेबल में देखो जेड एन से जेड एन टू प्लस का वैल्यू कितना है वो चेक करो तो। सबका देखना रिडक्शन दिया हुआ है समथिंग प्लस इलेक्ट्रॉन दिया है ना? जैसे L I L I plus plus electron lithium बना होगा तो उसका एक वैल्यू होगा माइनस थ्री पॉइंट समथिंग करके। मतलब लिथियम का कोई टेंडेंसी नहीं है कि लिथियम में जाए निगेटिव में वैल्यू है। L I plus L I बनने की कोई वैल्यू नहीं है। तो देखो स्टार्टिंग में ग्रुप वन वाले होंगे लिथियम सोडियम कैल्शियम मैग्नीशियम यही सब होगा। L I K B A S R C A इस तरह से। N A M G A L group one group two उसकी कोई टेंडेंसी नहीं इलेक्ट्रॉन कैप्चर करने का। Minus three point zero five okay page number one one eight पे है क्या? ओके देख लो वन वन एट पेज पे है क्या? नहीं दिया होगा लर्न भी नहीं करना, एक ट्रेंड समझना है तुम्हें। मॉड्यूल का वन वन ज़ीरो ओके पीडीएफ का वन वन टेन तो मॉड्यूल मिल गया है क्या तुम लोग को? मॉड्यूल तो बोला नहीं मिला है ना? अच्छा हाँ तो पीडीएफ ही है, ठीक है। तो मॉड्यूल का पे, पेज नंबर वन हंड्रेड टेन है पीडीएफ का page number one one eight. E module का ही बोल रहे हैं।
हाँ तो उस पर देखो एक डेटा दिया हुआ है सब, है ना? तो ग्रुप वन ग्रुप टू की कोई टेंडेंसी नहीं इलेक्ट्रॉन कैप्चर करने का, वो निगेटिव है। और बाद वाले एलिमेंट हो गए कॉपर सिल्वर गोल्ड वो सब क्या होता है? तुरंत इलेक्ट्रॉन कैप्चर करके मेटल बन जाते हैं। इसीलिए इसी से सब कुछ हम लोग काम करते हैं कॉपर के वेसल्स बनाते हो। कॉपर जल्दी ऑक्सीडाइज नहीं होगा। उल्टे सी you two plus है तो कहीं से भी इलेक्ट्रॉन लेके कॉपर बन जाएगा वो। कहीं गलती से एजी प्लस बन भी गया सिल्वर तो तुरंत इलेक्ट्रॉन कैप्चर करके सिल्वर बन जाएगा। उल्टा नहीं जाएगा, सिल्वर से सिल्वर प्लस नहीं जाएगा। नहीं तो कोई सिल्वर का ऑर्नामेंट्स नहीं बनाता, इतना जल्दी इलेक्ट्रॉन बाहर चला जाए तो। गोल्ड है, प्लेटिनम है, नॉन मेटल से, नॉन मेटल से इलेक्ट्रॉन निकलते हैं क्या जल्दी? नहीं, मेटल से इलेक्ट्रॉन निकलते हैं। तो ये उसकी हाई टेंडेंसी है कि कहीं से तुम्हें एनायन बना भी दो तो वो तुरंत इलेक्ट्रॉन कैप्चर कर लेगा। सबसे ज्यादा इलेक्ट्रॉन कैप्चर करने की टेंडेंसी किसकी है? फ्लोरीन की। F2 दो इलेक्ट्रॉन लेके F माइनस बनेगा, उसका वैल्यू 2.87 दिया होगा। F2 सोचो कहीं से भी उसे इलेक्ट्रॉन चाहिए, वो चाहे मेटल हो चाहे नॉन मेटल हो, तो दोनों से रिएक्ट करते हैं, इसलिए मोस्ट रिएक्टिव एलिमेंट हम लोग के लिए फ्लोरीन है, F2। डेटा नहीं पूछते हैं, क्वालिटेटिव एनालिसिस इसका कि which one is the strongest oxidising agent, ये ऑब्जेक्टिव आते रहता है। स्ट्रॉन्गेस्ट ऑक्सीडाइजिंग एजेंट कौन सा हुआ? जिसकी highest tendency to get an electron है। सबसे ज्यादा इलेक्ट्रॉन कौन कैप्चर कर सकता है? फ्लोरीन। हाँ, फ्लोरीन ही दो इलेक्ट्रॉन कैप्चर करके एफ माइनस बन सकता है, तो फ्लोरीन स्ट्रॉन्गेस्ट ऑक्सीडाइजिंग एजेंट है। Which one is strongest reducing agent? F two strongest oxidising agent है, वो किसी से भी इलेक्ट्रॉन लेगा, उसके सामने K M N O four, K two C R two O seven सब फेल है, वो जहां जाएगा इलेक्ट्रॉन लेकर आ जाता है। लिथियम, राइट, लिथियम की हाईएस्ट टेंडेंसी है कि एल आई प्लस जाता है। ये पीरियोडिक टेबल में आता है क्वेश्चन, बार बार आता है ये कि which one is strongest reducing agent. It is lithium, it is not caesium, it is lithium. इसी टेबल से बाकी एक डेटा अप्रोक्सीमेटली मालूम चल रहा है ग्रुप वन ग्रुप टू वाले की कम टेंडेंसी इलेक्ट्रॉन कैप्चर करने की, उसके बाद मेटल्स आ जाते हैं, फिर नॉन मेटल्स है सब, फ्लोरीन ऑक्सीजन वगैरह ऐसा है, तो ये सब की टेंडेंसी और आई है इलेक्ट्रॉन कैप्चर करने की। ओके, तो एक टेबल मालूम चल गया, तो उस टेबल में एक डेटा था ये दोनों, तो ये दोनों डेटा ले लिया तो क्लियर हुआ ना कैसे लिया। यहाँ क्या हो गया, ये इसका ऑक्सीडेशन पोटेंशियल, ये रिडक्शन पोटेंशियल। तो सेल रिएक्शन की बात करें, सेल रिएक्शन तो वो क्या होगा, Zn solid plus Cu2 plus aqueous gives out what?
Z N two aqueous plus C U two plus. E naught का वैल्यू कितना आ जाएगा यहाँ पे? Zero point seven six plus zero point three four, one point one volt. अभी डेट वही, यहाँ पे एक बहुत इंपॉर्टेंट पॉइंट है यार, थोड़ा ठीक से समझना, डायरेक्ट ऑब्जेक्टिव एक आना ही है और आते रहता है। क्या किया हम लोगों ने, रिडक्शन पोटेंशियल जिसका रिड्यूस हुआ 0.34 volt, reduction potential of cathode, ये ईआरपी ऑफ कैथोड है ना, प्लस ये क्या है 0.76 ईओपी ऑफ एनोड, मतलब जिसका ऑक्सीडेशन हुआ उसका ऑक्सीडेशन पोटेंशियल लिया और जिसका रिडक्शन हुआ उसका रिडक्शन पोटेंशियल लिया, दोनों को ऐड कर दिया तो वैल्यू आ जाएगी। या फिर तुम इसको ऐसे भी तो लिख सकते थे, इसको नेक्स्ट पेज पे लिखता हूँ। ये ई नॉट सेल कितना आ गया था, 0.76 वोल्ट प्लस 0.34, तो ये था ई नॉट जेड एन से Z N two plus plus E naught C U two plus से सी यू. इसको ऐसे भी तो लिख सकते थे हम लोग, 0.34 माइनस ऑफ माइनस 0.76, तो अभी तो प्लस आएगा ना। हाँ, तो ये क्या हो गया, E naught C U two plus से सी यू माइनस ये कितना हो गया, ई नॉट, ये क्या हो गया, ये जेड एन से जेड एन टू प्लस था, अब क्या बच जाएगा, जेड एन टू प्लस से जेड एन बन गया, तब तो दोनों रिडक्शन पोटेंशियल हो गया ना। ये भी क्या हो गया, रिडक्शन पोटेंशियल, और ये भी क्या हो गया, रिडक्शन पोटेंशियल। अब मतलब इसको ई नॉट सेल को तुमको लिखना है तो ऐसा लिख सकते हो, ई नॉट कैथोड, कैथोड पे क्या होता है रिडक्शन, बट उसका आरपी लेना है, ये वाला part, minus E naught anode, इसका भी क्या लेना, आरपी ही लेना। तो ये फॉर्मूला सबसे ज्यादा काम करेगा तुम्हें। तो इसमें इनिशियल डाउट आएगा जब प्रैक्टिस जब तक कम रहेगा कि जब इसका ऑक्सीडेशन हो रहा है तो हम लोग रिडक्शन पोटेंशियल क्यों ले रहे हैं। देखना तुम्हारे मन में एक बार डाउट आएगा कि इसका रिडक्शन हुआ तो आरपी लिया, किसी का ऑक्सीडेशन हो रहा तो ओपी क्यों नहीं ले रहे हैं, तो लेना तो ओपी ही था ये, बट उसको आरपी के टर्म में कन्वर्ट करके फॉर्मूला बनाया हुआ। क्यों? क्योंकि पूरा टेबल जो तुम देख रहे हो वो सब आरपी ही दिया हुआ है, तो तुम्हें जब भी एग्जाम में डेटा आएगा सबका आरपी दिया रहेगा, तो ये डेटा हम लोग के लिए दूसरा फॉर्मूला वेस्ट हो जाता है फिर। हाँ, RP is minus of OP, तब क्या होगा, जब दोनों का आरपी के टर्म में लिखना है तो बेटर माइनस वाला फॉर्मूला याद कर लो, या फिर कई बार ऑब्जेक्टिव में आ जाता है कि और क्या क्या फॉर्म हो सकता है, तो और क्या हो सकता है वो, वो होगा ई नॉट कैथोड, कैथोड को राइट और इसको लेफ्ट भी लिखते हैं, कई जगह लिखा रहता है E not right minus E not left, तो भी चलेगा। राइट में क्या लिखते हो, कैथोड ना, लेफ्ट साइड में क्या है, एनोड, ई नॉट कैथोड, और इसका भी क्या लेते हैं, आरपी प्लस तुम चाहो तो ई नॉट एनोड ले लो, तो यहाँ पे ओपी करना होगा। ये सब फॉर्म समझना इंपॉर्टेंट है, समझ लो, ये बहुत छोटा सा सिंपल सा पॉइंट है बट इंपॉर्टेंट पॉइंट है। और दोनों को ओपी के टर्म में लिखना पड़ता तो क्या करते, इसको जब ओपी करना होगा तो ये तो ओपी ही है, इसको ओपी लिखना होगा तो minus of minus zero point three four लिखो, तो ये भी क्या हो गया, ओपी ही हो गया ना। तो ई नॉट हो गया ई नॉट एनोड 0.76 जो था इसका ओपी लिया पहले फॉर्मूला से, जो यहाँ पे 0.76 सबसे ऊपर में ये ओपी हो गया ना, प्लस 0.34 का क्या लिख सकते थे, माइनस ऑफ 0.034, और माइनस ऑफ 0.04 क्या हो गया, ई नॉट सी यू से सी यू टू प्लस हो गया, तो ये हो गया प्लस ई नॉट कैथोड, नहीं माइनस करना होगा, और उसका ओपी, यहाँ पे क्या आ जाएगा ये, हाँ इस तरह से। जब दोनों का एनोड ही लिखना होता तो 0.76 ओपी दिया रहता तो माइनस ऑफ माइनस 0.34, इसका ओपी माइनस 0.34 होगा ना, तो सब्ट्रैक्ट करोगे तो 1.1 आएगा। सोच लो, इसमें कोई डाउट है? ये नोट्स में उतने अच्छे से नहीं है, बट समझ में आ जाए तो जितना दिया उतना नोट्स काफी है, नहीं तो लिख लो यार, ऐसा लग रहा है तो। नोट्स में, अ, बस फॉर्मूला लिखा हुआ है। आप बताओ क्या क्या डाउट है? No doubt.
L H S and R H S इसको E right minus E left कर सकते थे ना। राइट में क्या होता था? कैथोड लोन वर्ड था ना, ये था ना, तो ये राइट में है, इसका ई नॉट से लिखना होगा तो ई नॉट राइट ये है ना, माइनस ई नॉट लेफ्ट, और दोनों का आरपी ही लिखना था। पहला ही फॉर्मूला इंपॉर्टेंट है बस, E naught cathode minus E naught anode और दोनों का आरपी, बाकी और फॉर्म मालूम होना चाहिए। जब दोनों का क्या आरपी लिखोगे तो माइनस करना है, ओपी लिखना है तो इसका, इसका जिसका ऑक्सीडेशन हो गया उसका ओपी और जिसका रिडक्शन हो गया उसका आरपी, दोनों का ऐड करना था। ई नॉट कैथोड इसका RP plus E naught anode इसका ओपी, ये दोनों ऐड करके 1.1 आ जाएगा ना। ओके, अब तुम्हें इसका पूछे कि सी यू से सी you two plus और यहाँ पे एजी प्लस एजी है, सिल्वर तो और ई नॉट है, वो तुरंत इधर बनेगा ना, इसका ई नॉट दे देगा तुम्हें, सी यू से C U two plus is minus zero point three four और E naught A G plus A G दिया हुआ है zero point eight volt. What will be the value of E naught cell? E naught मतलब सब 1 मोलर है, ये भी 1 मोलर है, ये भी 1 मोलर है। 1.14, 0.46, 0.46। अजिंक्य, ऋषभ, वेदांत सब 0.46, प्रणव, विपुल 1.14, अंकित, अनुराग 0.46। 0.46 करेक्ट है, फॉर्मूला थोड़ा भूल गया तुम लोग लिखना। हाँ, 0.46 मैक्सिमम आंसर है। तो इसको कैसे लिखना था? ई नॉट कैथोड, कैथोड पे क्या है? एजी प्लस एजी, इसका भी आरपी लिखो minus E naught anode, anode पे कौन सा है? सी यू से सी you two plus, तो इसका भी आरपी ही लिखना है। मैंने बोला था यही कंफ्यूजन देगा कि जब ऑक्सीडेशन हुआ तो आरपी क्यों ले, ये ऑक्सीडेशन है ना, हाँ तो दोनों का फॉर्मूला हम लोगों ने डिराइव किया कि दोनों का आरपी ही लेना है, दोनों का रिडक्शन पोटेंशियल ही लेना है और माइनस कर देना है, भले ही ऑक्सीडाइज हो रहा हो। ये समझना होगा कि लेफ़्ट में ऑक्सीडेशन होता है, इधर क्या होता है लेफ़्ट में, ये, ये रिएक्शन कैसे जाएगा, इधर से इधर जाएगा और ये इधर से इधर जाएगा, बट लिखना है ऐसा ही है। तो ये कितना होगा, ज़ीरो पॉइंट एट माइनस ये वैल्यू कितना होगा, ये zero point minus zero point three four है। तो इसके थ्रू तुम ये लिख सकते हो इसका आरपी कितना होगा, इसी का उल्टा C U two plus C U zero point three four होगा, minus zero point three four volt, तो ज़ीरो पॉइंट फोर सिक्स वोल्ट आया ना। इसमें ये नहीं है कि यहाँ से दो इलेक्ट्रॉन गया तो यहाँ पे एक इलेक्ट्रॉन का ट्रांसफ़र है, इलेक्ट्रॉन तो वन और टू कहीं था ही नहीं। ओके, जैसे जेडन को हम लोगों ने डिप किया H two S O four, H two S O four such that की एच प्लस वन मोलर है, तो इसका ई नॉट सेल क्या होगा ऐसे। तो जब ई नॉट सेल लिखेंगे हम लोग तो क्या करेंगे, रिडक्शन, किसका रिडक्शन होगा, रिएक्शन कौन सा हो गया, Z N plus H two S O four, Z N S O four हुआ ना, प्लस एच टू, तो ये एक ही में रखा हुआ है, सॉल्ट ब्रिज वगैरह नहीं, बस यही है ना। एच प्लस एच टू तो बन ही रहा है और जेड एन से जेड एन टू प्लस, तो रिडक्शन किसका हो गया, E naught H plus H two, hydrogen से एच टू का, माइनस ई नॉट ऑक्सीडेशन किसका, जेड एन से Z N two plus. But लिखते समय ये आरपी करना है, ये प्रैक्टिस करते करते हो जाएगा, लिखना आरपी ही है। ये वैल्यू जब टेबल में देखो तो ज़ीरो दिया हुआ है पेज नंबर वन वन टेन पे, और ये वैल्यू जो दिया हुआ है ये रिडक्शन है ना, तो माइनस में दिया होगा zero point seven six volt, तो ये overall zero point seven six volt आएगा, पॉजिटिव आएगा। जिसका भी ई सेल पॉजिटिव होता है वो रिएक्शन होता है, जिसका ई सेल निगेटिव होता है वो रिएक्शन नहीं होता। वो बाद में करेंगे, फिजिबिलिटी बाद में। बट ई नॉट कैसे लिखना है किसी रिएक्शन का क्लियर हुआ ना, जिसका भी रिडक्शन होता है उसका आरपी का वैल्यू माइनस जिसका ऑक्सीडेशन हो रहा है उसका ओपी का वैल्यू।
इसमें कोई डाउट? सिंपल क्वेश्चन है, समझाने के लिए, चाहो तो लिख लो। वो टेबल में दिया रहेगा, ई नॉट वैल्यू दिया रहेगा, तुम्हें लर्न नहीं करना है। जो पेज नंबर 110 पे वो डेटा गिवन रहता है, जैसे एटॉमिक वेट गिवन रहेगा उसी तरह ई नॉट दिया रहेगा सबका। सोच लो इसमें कोई डाउट है? Okay, so I think no doubt. Okay, glycol का नहीं दिया था टेस्ट में विपुल, मतलब ग्लाइकोल का मॉलिक्यूलर मास, ग्लाइकोल तो नोमेनक्लेचर में पढ़ना है तुम्हें, C H two H, C H two H, या एल्कीन में भी था, C H two double bond C H two के साथ इथिलीन ग्लाइकोल बनता है। नोमेनक्लेचर पढ़ाया हुआ है तुम्हें, सारे कंपाउंड के नेम मालूम होने चाहिए वहाँ, ethylene glycol, glycerol, catechol, resorcinol, सब कुछ है, टेरीथैलिक एसिड, आइसोथैलिक एसिड, वो लर्न करना है तुम्हें। बट यहाँ ई नॉट तुम्हें लर्न नहीं करना, ई नॉट बताया रहेगा। ओके, हो गया ये। अब ये ई नॉट वैल्यू आया कैसे, जो टेबल दिया वो कैसे डिसाइड किया गया? क्योंकि वी तो एक एब्सोल्यूट क्वांटिटी है नहीं, किसी के रेफरेंस में मेजर करना पड़ेगा, तो वो रेफरेंस है स्टैंडर्ड हाइड्रोजन इलेक्ट्रोड। तो एस एच ई वो कैसे फॉर्म होता है वो देखना पड़ेगा हम लोग। ओके, तो देखो सारे इलेक्ट्रोड पोटेंशियल जो देवल जो मेजर किए गए हैं वो मेजर किए जाते हैं स्टैंडर्ड हाइड्रोजन इलेक्ट्रोड से, S H E, standard hydrogen electrode. अब ये reversible gas, gas ion electron है, रिवर्सिबल गैस मतलब एच टू और एच प्लस जो होगा, और यही रेफरेंस इलेक्ट्रोड है हम लोग का। और यहाँ पे एक वैल्यू है कि इसको हम लोग जीरो मान के चलेंगे, E naught H plus H two, या तो रिडक्शन लिखो और इसका ई नॉट एच टू से एच प्लस लिखो। ये सबको हम लोग क्या मान के चलेंगे, ये एच प्लस हमेशा एक्वस ही होगा, is considered to be zero.
इसका ज़ीरो मान लेंगे तो इसके रिस्पेक्ट में दूसरा कितना हायर और लोअर है वो मेजर करते हैं हम लोग। जैसे किसी का तुम रेफरेंस मान लो। अब मान लो कि लोकेश का मार्क्स का रेफरेंस मान लिया तो उसके रिस्पेक्ट में बता सकते हो ना मुझे लोकेश से मेरा मार्क्स प्लस टेन ऊपर है या माइनस ट्वेंटी नीचे है। उसी तरह एस एच का अपना कुछ ना कुछ तो पोटेंशियल होगा, उसको ज़ीरो मान लिया। उसके रिस्पेक्ट में जिंक कितना ऊपर हायर पोटेंशियल के लोअर पोटेंशियल मालूम चल जाएगा। कैसे? तो पहले एस का कंस्ट्रक्शन देख ले। देख लो स्टैंडर्ड हाइड्रोजन इलेक्ट्रोड में क्या कर दिया गया? H2 और H प्लस गैस बनाना था। तो Zn और Zn2 प्लस में क्या था? मेटल था तो Zn से इलेक्ट्रॉन पास होता है Zn2 प्लस आयन में। यही होता है ना ये Zn2 प्लस से Zn but hydrogen H2 gas का इलेक्ट्रोड तो बन नहीं सकता तो इलेक्ट्रोड बनाने के लिए हम लोग प्लेटिनम वायर लेते हैं। यहाँ पे क्या लोगे? प्लेटिनम वायर क्यों न्यूट्रल है? अब यहाँ पे ऐसे H2 गैस को पास करेंगे इधर, हाइड्रोजन गैस। अब इधर आएगा। और यहाँ पे थोड़ा सा सरफेस एरिया बढ़ा देते हैं कि इलेक्ट्रॉन ज़्यादा एब्जॉर्ब या हो, हो सके इस तरह से। मतलब सरफेस एरिया बढ़ाओगे तो एक्टिविटी बढ़ा दी मेटल वायर से कितना इलेक्ट्रॉन जाता। अब इसको डिप कर दिया गया है सॉल्यूशन में। अब सॉल्यूशन में क्या हो गया तुम्हारे पास H प्लस है। स्टैंडर्ड मतलब क्या हो गया जैसे HCl दे रहे हो तो H प्लस तुम्हें कितना लेना one molar. HCl H2SO4 जो भी स्ट्रॉन्ग दे दो। तो इसको one molar concentration of H plus में डिप किया गया प्लेटिनम वायर को। और H2 गैस को पास करते हैं और प्रेशर कितना रखते हैं हम लोग? इसका पहले तो वन एटीएम था बट अब स्टैंडर्ड चेंज होकर वन बार हो गया। One ATM equal to one point zero one three two five bar. तो वन एटीएम वन बार एक ही है almost one bar one lakh newton per metre square होता है टेन एस टू फाइव और वन एटीएम होता है one point zero one into ten S two five. तो ये वन बार प्रेशर पे एच टू गैस जा रहा था। यहाँ पे एच टू गैस जब जाएगा तो क्या बन जाएगा? H two gas gives out two H plus plus two electron ऐसे होने वाला। तो मान लो कि ये प्लेटिनम वायर है, यहाँ से इलेक्ट्रॉन का सोर्स इसको कहीं से आ रहा है तो क्या रिएक्शन होगा? इलेक्ट्रॉन बाहर से भेज दिया जाए, इलेक्ट्रॉन मतलब यहाँ पर सोडियम मैग्नीशियम वगैरह दे रहे हो तो उसका तो काम इलेक्ट्रॉन देना। इलेक्ट्रॉन आएगा तो कैप्चर कौन करेगा? H प्लस सॉल्यूशन से H प्लस सामने आएगा, इलेक्ट्रॉन को कैप्चर करके H2 गैस बाहर आएगा, तो प्रोसेस उल्टा हो जाएगा, इसमें H2 गैस इवॉल्व होते दिखेगा तो। बट यहाँ पे तुमने कुछ सिल्वर वगैरह डाल दिया, Ag प्लस वगैरह, तो उसका काम होगा उल्टा इलेक्ट्रॉन को पुल करना। तो इलेक्ट्रॉन लेगा तो किससे लेगा?
H plus पास तो इलेक्ट्रॉन होता नहीं है। उल्टा रिएक्शन होगा। H2 gas will gives out two H plus और इलेक्ट्रॉन तो यहाँ से H2 gas एंटर करेगा। H2 gas जो एंटर कर रहा है, वो नीचे जाके क्या होगा? H प्लस में कन्वर्ट होगा और इलेक्ट्रॉन उसका निकल के बाहर आ जाएगा। तो ये जो प्लेटिनम आ रहा है, वो इलेक्ट्रॉन को बस कैरी करेगा। कोई स्ट्रॉन्ग इलेक्ट्रॉन विड्रॉ करने वाला आ गया, इससे कोई इलेक्ट्रॉन लेने आ गया, तब ये H2 से H प्लस में जाएगा। मतलब ये कब होगा? If S H E works as anode S H E anode जैसा कैसे वर्क करेगा? जब H2 गैस ले लो, यहाँ पे H प्लस ले लो वन मोलर यहाँ बीच में सॉल्ट ब्रिज डाल दो, और इधर कोई वेरी एक्टिव इलेक्ट्रॉन विड्रॉइंग वाला डाल दो Ag प्लस और सिल्वर तो H2 का क्या बनेगा? H प्लस इसका इलेक्ट्रॉन सिल्वर से इधर जाएगा सिल्वर के पास। तो ये रिएक्शन होगा। बट अब तुमने इस साइड कुछ और डाल दिया है। मान लो सोडियम मैग्नीशियम वगैरह तो उसका काम क्या होगा? उसका काम होता है इलेक्ट्रॉन डोनेट करना। तो जब वो इलेक्ट्रॉन डोनेट करेगा तो रिएक्शन उल्टा होगा। तो if S H E works as cathode तब क्या होगा? कैथोड तुम्हें मालूम है किसके साथ होगा? जो इलेक्ट्रॉन्स को जेड देने वाला है जेड एन से जेड एन टू प्लस यहाँ एच प्लस एच टू बन रहा। मतलब यहाँ जैसे डैनियल सेल लिया था वैसे ही लो। यहाँ जेड एन से Z N two plus Daniell cell में क्या था? यहाँ पे सी यू टू प्लस से सी यू था ना? और यहाँ पे क्या होगा? H plus H two H plus H two है मतलब यहाँ स्टैंडर्ड हाइड्रोजन इलेक्ट्रोड है। और यहाँ पर यहाँ पर कौन सा हो गया ये? ये जेड एन वाला ले लो पार्ट यहाँ पे Z N S O four ले लो, और यहाँ पे सॉल्ट ब्रिज ये दोनों के बीच में डाल दे। तो डैनियल से लिए बस सी यू प्लस के सी यू टू प्लस के जगह ऐसा कर दिया गया। तब क्या होगा यहाँ पे? तब यहाँ पे H प्लस रिड्यूस होगा तो रिएक्शन कैसे लिखोगे तब? उस हालत में सॉल्यूशन से दो two H plus two electron capture करके H टू गैस बाहर आएँगे। इसमें एच टू गैस इवॉल्व होते दिखेगा। ये दो तरह के रिएक्शन हो गए। इलेक्ट्रॉन डोनेट करने वाला ग्रुप आया कि इलेक्ट्रॉन विड्रॉ करने वाला, उस पर डिपेंड है। इतना सोच लो। उल्टे रिएक्शन का क्या रीजन बताया? हाँ उल्टे अभी अभी क्लियर हो गया क्या? इलेक्ट्रॉन डोनर ग्रुप आ रहा है कि एक्सेप्टर आ रहा है? उस पर डिपेंड था।
ओके। तो क्या डाउट है? उल्टे रिएक्शन का। अभी तक क्लियर हो गया ना? अब इसका जो हो गया वैल्यू जब लिखेंगे हम लोग, इसका रिप्रेजेंटेशन कैसे होगा? H plus H two लिखा गया है, इस तरह से है ना? तो इसको ऐसे दिखाओगे कि प्लेटिनम होता है और क्या होता है? प्लेटिनम सॉलिड डालेंगे, यहाँ से H2 gas दिया और ये H plus aqueous हो गया। ये हाफ़ सेल रिएक्शन होगा। प्लेटिनम बस इलेक्ट्रॉन को कैरी करने के लिए है, क्योंकि H2 gas solid नहीं हो सकता, इलेक्ट्रॉन कैरी नहीं कर सकता। अब ये रिएक्शन होगा कैसे कैसे मेजर किया गया? मेज़रमेंट ऑफ़ एसआरपी दिया हुआ है यहाँ पे, है ना? कि जैसे जेडन को मेजर करना था, इससे क्लियर हो जाएगा तुम्हें। अब जेडन का सेल पोटेंशियल मेजर करना है तो यहाँ पे क्या कर दिया गया? जेडन को डिप किया गया और यहाँ पे जेड एन एस फोर रख दिया तुमने वन मोलर, ये रख दिया वन मोलर, स्टैंडर्ड आएगा इससे। और यहाँ पे क्या कर दिया, जेडन से वायर लिया गया, यहाँ वोल्ट मीटर डाल दिया। अब इसका रीडिंग आएगा कुछ तो, और यहाँ पे प्लेटिनम वायर और ये H2 gas, इस सॉल्यूशन को क्या कर दिया गया, H plus one molar. तो H plus one molar और ये H two gas one ATM, one ATM भी मान के चलना, वो भी चलेगा, कई बुक में वन एटीएम दिया रहेगा तो वन एटीएम वन बार एक ही मान के चलना अभी। ये स्टैंडर्ड हाइड्रोजन इलेक्ट्रोड है। अब यहाँ से जब जेडन होगा तो जेडन की टेंडेंसी होती है इलेक्ट्रॉन लेने की, तो जब हम लोग करेंगे यहाँ पर और एक सॉल्ट ब्रिज डाल दो, बिना सॉल्ट ब्रिज के तो सर्किट कंप्लीट ही नहीं होगा। जब सॉल्ट ब्रिज डालते हो तब जाके करंट फ्लो करते रहता है। सॉल्ट ब्रिज इसका एसेंशियल पार्ट था जो प्रीवियस लेक्चर में किया था हम लोगों ने। अब यहाँ से जाके करंट फ्लो करते जाता है, तो ये जो होता है करंट एक्चुअली तुम्हें मालूम चलता है इधर से इधर आ रहा है, मतलब हायर वोल्टेज कौन सा है, हाइड्रोजन ये हो गया, मतलब ये हाई वोल्टेज है।
और ये लोअर वोल्टेज है। हाई पोटेंशियल से लोअर पोटेंशियल को जाता है ना, हायर पोटेंशियल लोअर पोटेंशियल। तो जो वोल्ट मीटर लगाया गया उसका रीडिंग चेक करते हैं, तो रीडिंग आता है 0.76 वोल्ट, मतलब डिफरेंस दोनों में 0.76 वोल्ट का, बट ये जीरो है, ये हायर हो के जीरो है, तो ये कितना होगा, Z N two plus Z N. अब देखो करंट फ्लो कर रहा है इधर से इधर, H plus H two, arrow दिखाया ना यहाँ पे, ये एरो दिखाया हुआ कि करंट इधर से इधर फ्लो कर रहा है, और दोनों के बीच का डिफरेंस भी मालूम है कि ये 0.76 वोल्ट है, मतलब ये 0.76 हायर है, ये 0.76 लोअर है, और ये जीरो है एक्चुअली, तो ये कितना होगा, तब ये माइनस में चला गया, ये माइनस जीरो पॉइंट सेवन सिक्स होगा, तभी तो तुम बोलोगे 0.76 हायर है ना। हाँ, तो जब यहाँ पे ई नॉट सेल लिखना था तो वो कैसे लिखना था, ई नॉट कैथोड, कैथोड कौन सा है, एच प्लस एच टू वाला, लिखना आरपी ही है, minus E naught anode, anode कौन सा है, जेड एन से Z N two plus, but लिखना आरपी ही है इस तरह से। और ये वैल्यू जो आ रहा है 0.76, और ये फिक्स है कि जीरो मान लिया गया, जीरो मान लोगे तो दूसरे का वैल्यू आ जा रहा है ना, तो देखो इसका आरपी कितना आ गया, इसका आरपी आ गया minus zero point seven six volt. अब मान लो फ्लोरीन दे दो, तो फ्लोरीन का तो कोई चांस ही नहीं कि फ्लोरीन इसको इलेक्ट्रॉन देगा, फ्लोरीन उल्टा इससे इलेक्ट्रॉन लेगा, तो जब फ्लोरीन इलेक्ट्रॉन लेगा तो फ्लोरीन को इधर डालेंगे हम लोग इस साइड से, या फिर एजी प्लस से सिल्वर ले लो वो भी इस साइड डाल देंगे। यहाँ पे क्या होगा, जैसे ये सॉल्ट ब्रिज पुट कर दें, यहाँ मान लो सिल्वर का इलेक्ट्रोड ले लो और यहाँ वोल्ट मीटर डाल दें, यहाँ से एस एच ई कर देते हैं प्लेटिनम वायर, यहाँ एच प्लस वन मोलर है और यहाँ एजी प्लस भी वन मोलर है, मतलब स्टैंडर्ड कंडीशन है। स्टैंडर्ड करने के लिए one molar pressure one bar करना होता, यही था। अब यहाँ जो वोल्टेज मेजर हुआ ना, वो वैल्यू आ रहा है 0.8 वोल्ट और करंट का फ्लो इधर से इधर आ रहा है। अब बताओ E naught AG plus AG कितना लेंगे, दोनों के बीच का वोल्टेज जीरो हो गया, नो सॉरी दोनों के बीच का वोल्टेज डिफरेंस 0.8 वोल्ट है, मतलब सिल्वर 0.8 वोल्ट हायर है और हाइड्रोजन जीरो है।
हम्म करेक्ट हाँ करेक्ट नो अनुराग ये ज़ीरो पॉइंट एट आएगा तब। करेक्ट ज़ीरो पॉइंट एट है। ये तुम्हें मालूम चल गया कि राइट साइड वाला क्या है? हायर वोल्टेज है ना? क्योंकि 0.8 का वोल्टेज है करंट इधर फ्लो कर रहा है। करंट का इधर फ्लो मतलब ये हायर पोटेंशियल और ये लोअर पोटेंशियल। करंट हायर से लोअर की ओर जाता है। डिफरेंस 0.8 वोल्ट का है। और इसको ज़ीरो मान रहे हैं हम लोग तो ये कितना होगा? कल ही बैटरी वाला कंसेप्ट बता रहा था मैंने ना, कि टेन वोल्ट है डिफरेंस। तो ये ज़ीरो मानोगे तो प्लस टेन हो गया। इसको ज़ीरो मानोगे तो माइनस टेन हो गया। ये इसका फाइव वोल्ट मान लोगे तो ये माइनस फाइव, डिफरेंस टेन का ये फिक्स है। हाँ तो यहाँ डिफरेंस ज़ीरो पॉइंट एट वोल्ट का है और ये हायर है सिल्वर। तो जब तुमने इसको ज़ीरो मान लिया तो उसके रिस्पेक्ट में ज़ीरो पॉइंट एट हायर हो गया। उसी तरह जेड एन वाले पे चले जाओ तो डिफरेंस ज़ीरो पॉइंट सेवन सिक्स है और ये हायर वोल्टेज है और ये लोअर है। तो हायर हो कि ये ज़ीरो है, बट इससे तो zero point seven six greater था ना, तो ये minus zero point seven six में आ गया। इसलिए इलेक्ट्रोकेमिकल सीरीज़ में जो सब निगेटिव आ रहे हैं वो इसलिए कि हाइड्रोजन का ज़ीरो मान लिया। तो ज़ीरो के रेस्पेक्ट में वो सब का जब वोल्टेज देखोगे, वोल्ट मीटर लगाओगे तो डिफरेंस इतना आ रहा होगा। लिथियम का वोल्टेज आ रहा होगा 3.05 वोल्ट, मतलब लिथियम से 3.05 वोल्ट ऊपर वाले केस में H plus ज़्यादा है, तो उसका वैल्यू निगेटिव में आ गया इस तरह से। इसका वैल्यू कितना आ जाएगा? ई नॉट सेल जब लिखेंगे तो E naught cathode minus E naught anode, E naught H plus H two लिखेंगे माइनस what E not, नहीं उल्टा हो गया ना, रॉन्ग हो गया थोड़ा सा, क्या करना होगा, ये रिडक्शन किसका है, Ag plus Ag minus E naught H plus H two, दोनों का आरपी ही लिखना। अब ये zero point E naught cell कितना हो गया, ज़ीरो पॉइंट एट आ रहा है। और तुम्हें ये बताना है E naught Ag plus Ag, और ये ज़ीरो है, E naught Ag plus Ag आ गया ना, कितना है ज़ीरो पॉइंट एट वोल्ट। समझ में आया कैसे मेजर किया गया निगेटिव पोटेंशियल पॉजिटिव पोटेंशियल? मतलब यदि सीरीज़ लगाया जाए और इलेक्ट्रो करंट यदि हाइड्रोजन से दूसरे साइड में जा रहा है तो हाइड्रोजन हायर पोटेंशियल है। हाइड्रोजन से करंट जा रहा है दूसरे इलेक्ट्रोड की ओर तो हाइड्रोजन हायर पोटेंशियल हो गया, और वो हायर हो के ज़ीरो है, हम लोगों ने ज़ीरो मान लिया, तो बाकी सब नेगेटिव होंगे। तो वो कौन से नेगेटिव है? Group one, group two, aluminium, zinc, ये सब। तो अब ये सीरीज़ तुम्हें लर्न करना है।
कैसे लर्न करना है डेटा नहीं, वो मैं ट्रिक बता दूँगा एक, है ना। तो ये सीरीज जब लर्न हो जाएगा तो मालूम चल जाएगा किस ऑर्डर में है, वो अभी लर्न करने का ट्रिक बता देता हूँ मैं। उसके बाद क्या हो जाएगा, उसके नीचे वाले एलिमेंट क्या होते हैं, जब हाइड्रोजन एस एच ई और जैसे सिल्वर को कनेक्ट करो तो करंट सिल्वर से हाइड्रोजन की ओर जा रहा है, मतलब सिल्वर का पोटेंशियल ज्यादा है और हाइड्रोजन जीरो है तो सिल्वर वगैरह पॉजिटिव आएँगे, तो सिल्वर का पॉजिटिव आएगा, फ्लोरीन का पॉजिटिव आएगा, तो वैल्यू कैसा है वो क्लियर हुआ ना। यदि एस एच ई और सिल्वर इलेक्ट्रोड को कनेक्ट किया तो वोल्टेज आ गया 0.8 वोल्ट, मतलब जीरो, हाइड्रोजन का जीरो मान लिया तो 0.8 आ गया सिल्वर का। उसी तरह कॉपर का कनेक्ट किया गया तो 0.34 डिफरेंस आ गया, मतलब E naught C U two plus C U zero point three four आ गया। उसी तरह फ्लोरीन का, क्लोरीन का, ब्रोमीन का, सबका एक सीरीज बना दिया गया जो पेज नंबर 1 एंड 10 पे था, इलेक्ट्रोकेमिकल सीरीज। तो इससे वो जो तुम टेबल देख रहे थे 110 को, वो क्रिएट हुआ ऐसे मेजर कर करके प्रैक्टिकली। चार्ट आउट है क्या क्या है, यस अनुराग एजी से नहीं समझ में आ गया। ओके कौन सा सीरीज, हाँ ऋषभ क्लियर हुआ कौन सा सीरीज, जो इलेक्ट्रोकेमिकल सीरीज मैं बोल रहा हूँ। ओके क्लियर है, हाँ तो इलेक्ट्रोकेमिकल सीरीज से हो सकता था। नेक्स्ट पार्ट, तो ये पार्ट आ गया अपना, सेल रिप्रेजेंटेशन भी हो गया कि कैसे करना था, तो उसने ये दोनों कैलकुलेट कर दिया यहाँ पे कैसे होगा। जैसे कि पीटी सॉलिड है, यहाँ एच टू गैस है, H plus aqueous है, C U two plus aqueous, और ये हो गया सी you solid, ऐसे तो ये हो गया सेल रिप्रेजेंटेशन। सेल रिप्रेजेंटेशन में क्या होगा, H two gas H plus gas, but ये इलेक्ट्रॉन ले कौन जाएगा, प्लेटिनम बस कैरी कर रहा है, प्लेटिनम इनर्ट है इसलिए। यहाँ क्या होगा, इधर से इधर ऑक्सीडेशन हो रहा है, फिर सॉल्ट ब्रिज है, C U two plus C U reduction हो रहा है। यही ये दो पेज पे दिया हुआ है नोट्स में, देख लो। Now all substance having positive standard reduction potential works as cathode when connected with SHE। सबसे ऊपर में एक पॉइंट लिखा हुआ है पेज पे, तो यही अभी मैंने समझाया कि जिसका भी पॉजिटिव इलेक्ट्रोड पोटेंशियल है वो तो हाइड्रोजन से ज्यादा ही है ना, हाइड्रोजन जीरो है, और सबका क्या हो गया, जैसे फ्लोरीन, क्लोरीन, ब्रोमीन, आयोडीन, Silver Ag plus C U two plus ये सब का पॉजिटिव है। तो ये सब क्या करेंगे? राइट साइड में जाएँगे, कैथोड होंगे। और इसका निगेटिव है, वो क्या होगा? उल्टा होगा। सोडियम, पोटेशियम लोगों तो उल्टा इलेक्ट्रॉन ही देके जाएँगे। सोडियम का टेंडेंसी ज़्यादा है कि इलेक्ट्रॉन अपना डोनेट कर दे। तो सोडियम एनोड हो जाएगा और H plus electrode हो जाएगा। तो सोडियम को वाटर में डालोगे तो क्या होगा? सोडियम अपना इलेक्ट्रॉन H plus को डोनेट करेगा इधर। तो H2 gas बाहर आता है। और फ्लोरीन डाल दोगे तो क्या होगा? H2 gas है, फ्लोरीन डाल दोगे तो फ्लोरीन H2 से इलेक्ट्रॉन लेके निकल जाएगा। मतलब H plus और H2 बीच वाले हैं, मीडियम वाले हैं। मेटल्स आ गए हैं, जो एक्टिव मेटल हैं तो वो एनोड का काम कर जाएँगे। यही लिखा हुआ है ना? ओके। अब एक फॉर्मूला आ रहा है तुम्हारा, डेल्टा जी, और डेल्टा जी को बोला था non PV work, non expansion, मतलब मैक्सिमम जो था तुम्हारा वर्क डन, इसको बोला गया था यूजफुल वर्क। वही डेल्टा जी था ना, मैक्सिमम ऑब्टेनेबल वर्क कितना आता है। तो इलेक्ट्रिकल वर्क क्या है? नॉन पीवी ही तो है। इलेक्ट्रिकल वर्क नॉन पीवी मतलब इसमें प्रेशर वॉल्यूम तो है नहीं कि एक्सपेंशन कॉन्ट्रैक्शन हो रहा। तो work done by the battery याद है तुम लोग को कितना होता है? Q into ई, ऐसा यूज़ किया है। Work done by the battery ऐसे आता है। मान लो कि ये प्लस प्लेट है, यहाँ से वोल्टेज कुछ मान लो कि फाइव वोल्ट है। अब थ्री कुलम का चार्ज यहाँ से पास कर रहा है, तो बैटरी का वर्क यहाँ पे नहीं है, ये तो अपने आप होगा। यहाँ से आना, बैटरी का वर्क कहाँ पे स्टार्ट हो रहा है? अंदर के मैकेनिज्म में, यहाँ से यहाँ थ्री को ले जाना, ये मुश्किल है ना। हाँ, तो यहाँ मैकेनिज्म की ज़रूरत होती है कि थ्री कुलम को निगेटिव प्लेट से तुम्हें कहाँ पे ले जाना है? पॉजिटिव की ओर। तो यहाँ बैटरी का अपना इंटरनल मैकेनिज्म होता है, इसके अगेंस्ट फोर्सफुली लेके जाता है। तो work done by the battery कितना होगा? थ्री कुलम इंटू फाइव, मतलब Q into V. Work done by the battery. Battery कितना वर्क करेगा? जितना चार्ज को वो इधर से इधर ला जा सके। फाइव वोल्ट है, इसके अक्रॉस चार्ज ले जाओ, ऐसे मैंने बताया था electrical potential energy Q into V. हाँ, तो बैटरी का वर्क इतना ही होता है कि टेन कुलम को यहाँ से यहाँ ले जाएगा तो क्या करेगा, इसको फोर्सफुल ले जाना पड़ेगा ना टेन कुलम, क्योंकि ये निगेटिव है, ये पॉजिटिव है, तो इधर से इधर तो जाने से रहा वो। तो बैटरी का काम इतना ही तो है कि इधर से इधर पहुँचा देता, सर्किट कंप्लीट हो गया। तो टेन कुलम इधर से इधर ले जाएगा फोर्सफुली तो फाइव इंटू टेन फिफ्टी होगा। तो work done by the battery is Q into V. इतना पार्ट फिजिक्स में आता है, ये याद आया?
हाँ एटॉमिक स्ट्रक्चर में भी था। अच्छा मतलब अभी इलेक्ट्रिसिटी स्टार्ट नहीं हुआ तुम लोग का, उसमें ये आता है ये पार्ट। वहाँ भी था electrostatic potential energy equal to Q into V. वहाँ था डी ब्रॉगली वेवलेंथ वाला कि L I two plus ion को फाइव वोल्ट से एक्सेलरेट किया गया तो what will be the de Broglie wavelength. हाँ तो वहाँ पे आया था, जैसे वो ऐसे था L I two plus accelerated by seven volt, तो लैम्डा क्या होगा? तो लैम्डा का वैल्यू हम लोगों ने लिखा था H by M V, H by root over two M E K atomic structure, और H by root over two M Q V into V, ये वहाँ बताया था। यहाँ क्यू वी लिख देना, वही क्यू वी है। चार्ज क्यू को वी से क्रॉस करने के लिए क्यू वी तुम्हें एनर्जी देना पड़ेगा, तब वो क्रॉस करता है। ये एक्सेलरेट होगा तो क्यू वी आएगा। तो बस ये वैल्यू पुट कर देना था। क्यू का वैल्यू इस केस में कितना हो गया, Q is two into one point six into ten to minus nineteen. Voltage जितना दिया वो ले लेना, वोल्टेज कितना है सेवन वोल्ट। यही सब क्वेश्चन थे ना। हाँ याद आ गया ये कंसेप्ट। तो work done by the battery is Q into V. Work done by the battery is equal to Q V. जितना वर्क डन करेगा बैटरी वो पूरा का पूरा हम लोग को मिल जाएगा। क्यू वी को क्या लिख सकते हो, N into F into E, ऐसा भी लिख सकते हैं क्या? Q equal to N F. F क्या है? Charge present on one mole of electron. Charge present on one mole of electron, तो उस पे वैल्यू कितना आएगा, nine six five zero zero coulomb. ये डेटा एक याद होगा तुम लोग को, nine six four eight seven आता है, तो nine, nine six five zero zero coulomb ले सकते हो। इसको वन फैराड बोलोगे, यही होगा ना? हाँ, तो फैराडे हो गया। तो जैसे कोई भी चार्ज ले लो, अब टू फैराडे चार्ज पास किया गया, five faraday charge, five faraday मतलब five into nine six five zero zero, तो यही N five faraday nine six five zero zero.
क्लियर हुआ? जैसे सेवन मोल इलेक्ट्रॉन पास किया गया, सेवन मोल इलेक्ट्रॉन, इसको एट वोल्ट से पास करो तो वर्क डन कितना होगा? Seven work done by the battery, उसने सेवन मोल इलेक्ट्रॉन पे काम किया, सेवन मोल इंटू एक मोल पे चार्ज किया nine six five zero zero into eight volt, इतना क्यू हो गया, इतना वी हो गया। तो work done by the battery is NFE. हम लोग को कुछ भी नहीं यूज करना है, सब ये सब फिजिक्स में आ जाता है, बस ये एनएफई होता है, लर्न कर लोगे। कैसे हुआ, क्लियर हुआ क्या? सेवन मोल, सेवन इंटू उस पर charge nine six five zero zero, एक मोल पे चार्ज जितना है। वो एक पेज है वहाँ पे डेल्टा जी का वैल्यू मैं समझाने की कोशिश कर रहा हूँ कि माइनस एनएफई होता है, डेल्टा जी और नॉन पीवी वर्क। हाँ, तो ये सिंपली तुम लिख सकते हो ना, W battery equal to NFE, ये याद रहेगा। तो एनर्जी कितनी मिलेगी, जितना बैटरी वर्क डन करे वो तुम्हें एनर्जी के रूप में मिल जाएगी। तो minus delta is equal to Q E equal to minus N F E, ये पूरा का पूरा तुम्हें एनर्जी के रूप में आ गया। तो सिर्फ ये फॉर्मूला याद करो, ये सब भी नहीं समझ में आता, फिजिक्स में सब समझ में आता है, सिर्फ यहाँ पे ये फॉर्मूला हम लोग को चाहिए। डेल्टा जी का वैल्यू माइनस एन एफ ई होता है। जैसे केमिस्ट्री में केमिकल इक्विलिब्रियम में यूज, यूज किया था, delta G naught equal to minus two point three zero three R T log के, वहाँ एक डेटा लर्न किया था ना, उसी तरह यहाँ पे डेल्टा जी का डेटा लर्न करना था, वो फॉर्मूला याद करो, वहाँ भी था केमिकल इक्विलिब्रियम में, मैंने बोला था सिर्फ लर्न कर लो delta G minus N F E. Okay, इस पे कोई डाउट आया तुम लोग का? हो गया बी हुआ फिजिक्स में। अच्छा, करंट इलेक्ट्रिसिटी स्टार्ट हो गया, कौन सा पेज? हाँ ठीक है, नेक्स्ट। अब बताओ एक्सटेंसिव प्रॉपर्टी कौन सा है? प्रेशर क्या है? एक्सटेंसिव, इंटेंसिव। ये इस समय भी पूछ रहा था तो कई लोगों ने रॉन्ग कर दिया था। प्रेशर, इंटेंसिव, एक्सटेंसिव।
हाँ इंटेंसिव है प्रेशर। जैसे इस रूम में वन एटीएम है तो इसको दो पार्ट में डिवाइड कर दो तो भी प्रेशर हाफ़ हाफ़ नहीं हो जाएगा, दोनों में वन वन एटीएम ही रहेगा। तो मैंने बोला था जो कुछ है उसको हाफ़ से डिवाइड कर दो, तो वो क्या हाफ़ हो जाएगा, तो मतलब एक्सटेंसिव हो गया, डिपेंड कर रहा है अमाउंट पे। तो जैसे मास हाफ़ हो गया, और रूम को आधा कट कर दोगे तो दोनों रूम का मास आधा आधा हो गया, तो वो एक्सटेंसिव है, वॉल्यूम एक्सटेंसिव हो गया। बट टेम्परेचर जितना था दोनों रूम में उतना ही रहेगा, इमेजिनेशन में कट करो सिर्फ, प्रेशर भी उतना ही रह गया, तो इंटेंसिव था। तो all form of energy was extensive property, जितना अमाउंट उतना एनर्जी, जितने फॉर्म है सब एक्सटेंसिव। यहाँ पे क्या लिखा हुआ है, जी और जी नॉट, जी और जी नॉट क्या होगा, सब एक्सटेंसिव हो गया ना, जी ले लो जी नॉट ले लो, सब हो गए एक्सटेंसिव। ओके, ई सेल या ई नॉट सेल, ये सब वहाँ पे था, क्या था, इंटेंसिव। ईएमएफ इंटेंसिव होगा। तो दो इंटेंसिव क्वांटिटी को ऐड कर सकते हो क्या? जैसे दो लिक्विड सॉल्यूशन ले ले, एक की डेंसिटी वन ग्राम पर एमएल है, दूसरे की डेंसिटी टू ग्राम पर एमएल है, तो दोनों को मिक्स कर दें तो फाइनल डेंसिटी क्या होगी? हाँ, तो दोनों डेंसिटी को ऐड कर सकते हो क्या? नहीं, डेंसिटी कैसे निकालते हो? डी मिक्सचर, हाँ, total mass by total volume. तो हाँ, total mass by total volume करेंगे तब आएगा ना। तो दो इंटेंसिव प्रॉपर्टी होगा तो ऐड नहीं कर सकते तुम, मतलब वोल्टेज दो होगा तो दो वोल्टेज को ऐड नहीं किया जा सकता, एनर्जी ऐड कर सकते हम। तो जैसे डेंसिटी ऑफ द मिक्सचर चाहिए तो पहले का मास निकालो, दूसरे का मास निकालो, दोनों का मास ऐड करो बाई टोटल वॉल्यूम, यानी कि directly density D one plus D two. हाँ, वो नहीं कर सकते, इतना क्लियर है ना, density D one plus D two नहीं होगा।
नहीं तो दो वाटर दोनों वन ग्राम पर, पर एम एल है, दोनों को मिक्स करते हैं डेंसिटी तुम्हारा one plus one two gram नहीं हो जाएगा, डेंसिटी वाटर की वन ग्राम पर एम एल ही रहेगी, total mass by total volume. तो डेंसिटी में ये जो इंटेंसिव होता है वो एडिटिव क्वांटिटी नहीं होते, क्लियर? बट, uh, ये जो एक्सटेंसिव क्वांटिटी होंगे वो एडिटिव होंगे। जैसे दो मास है टू के जी और थ्री के जी, दोनों का ऐड कर दो तो टोटल मास फाइव के जी हो जाएगा, वॉल्यूम एडिटिव होगा। ओके, तो इसका यूज क्या है ये देखो, जैसे कि Ag plus aqueous plus electron, ये एजी सॉलिड बनना है ना, इसका E naught Ag plus Ag equal to zero point eight volt है, और इसको 2 से मल्टीप्लाई कर दिया जाए, two Ag plus plus two electron, तो यहाँ टू एजी सॉलिड आएगा। तो इसका ई नॉट वैल्यू नहीं चेंज होगा, उसको 2 से मल्टीप्लाई करो चाहे 3 से मल्टीप्लाई करो, it remains same, zero point eight volt ही रहेगा। क्यों? ये इंटेंसिव प्रॉपर्टी है, इंटेंसिव को तुम जितना भी अमाउंट ले लोगे वो रहेगा उतना ही। जैसे वाटर तुम कितना भी ले लो रहेगी डेंसिटी 1 ग्राम पर एम एल ही, अमाउंट से डेंसिटी नहीं चेंज होने वाला। रिएक्शन को इससे 2 से मल्टीप्लाई करो, 3 से करो, 5 से करो, ई नॉट उतना ही रहेगा, बट दोनों के डेल्टा जी वन में फर्क होगा। जो पहले का डेल्टा जी वन लिखेंगे minus N F E, minus one electron है यहाँ पे, into F into zero point eight, और इसका डेल्टा जी टू लिखा जाए तब तुमने 2 मोल ले लिया, 2 मोल से और ज्यादा एनर्जी आएगी, minus two into F into zero point eight, यहाँ वर्क डन और ज्यादा आएगा, यहाँ कम आएगा, एनर्जी में चेंज आएगी। जितना ज्यादा अमाउंट लाओगे, एक्सटेंसिव प्रॉपर्टी है, उतना ज्यादा एनर्जी रिलीज होता है। तो delta G minus N F E है। अब यहाँ से एक बहुत इंपॉर्टेंट कंसेप्ट की बात करें हम लोग, जो आईआईटी में बार बार आता है, तुम लोग के टेस्ट में 2-3 क्वेश्चन आएँगे, तो इसको एकदम अच्छे से समझ लेना। जैसे कि तुम्हें E naught F E three plus F E two plus मैंने दे दिया, मान लो कि कुछ वैल्यू ले लो, अच्छा डेटा है मेरे पास 0.77 वोल्ट, और E naught F E two plus F E equal to ये दिया हुआ minus zero point four four volt. तो what is the value of E naught F E three plus F E? IIT में इसी चीज को एस एन करके या कोई और डेटा कॉपर के साथ कई बार पूछा हुआ है, इसको एकदम अच्छे से लर्न कर लेना। अभी के टेस्ट में तो एडवांस में भी रहेगा, मेंस में भी रहेगा, हर जगह रहेगा, आईआईटी में भी कई बार आया हुआ है किसी न किसी फॉर्म में। तो कैसे करेंगे?
तो पहला लगता है कि दोनों इक्वेशन को ऐड कर दें तो हो जाएगा। एफ़ ई थ्री प्लस पहले इक्वेशन क्या क्या मतलब था यहाँ पे देखो। ये F E three plus F E two plus गया प्लस वो इलेक्ट्रॉन और यहाँ F E two plus plus two electron F E दोनों को ऐड कर दो तो कैंसिल होके ये आ जाएगा F E three plus F E E naught cell दोनों एडिटिव नहीं होता है कि दोनों को ऐड करके ज़ीरो पॉइंट थ्री थ्री कर दे। हाँ तो ये डायरेक्ट ई not add मत करना, इसी के लिए बार बार पूछा है IT जिसको प्रैक्टिस रहेगा वही कर पाएगा बार बार तो डेल्टा जी का दोनों निकालो और तब ऐड करो। तभी तुम्हारा आंसर आ सकता है, नहीं तो नहीं आ सकता। तो डेल्टा जी कैसे ऐड कर सकते हैं? देखो इसमें। जैसे कि एनोड का क्या रिएक्शन होगा? F P three plus anode नहीं F E three plus plus electron ये क्या हो गया? एफ़ ई टू प्लस इसका ई नॉट हम लोग को मालूम था बट ई not add नहीं करेंगे। ये कितना है? Minus zero point seven seven volt नहीं माइनस नहीं प्लस था। इसका डेल्टा जी वन आएगा। डेल्टा जी वन कितना होगा? Minus N F E minus N F E बताया अभी कि ये बस यूज़ करना है माइनस एन एफ़ ई बाकी कैसा है, क्या है फिजिक्स में आ जाएगा वो। माइनस एक मोल इलेक्ट्रॉन गया। एफ़ का value nine six five zero zero coulomb होता है और ई हो गया zero point seven seven volt. F है charge present on one mole of electron nine six five zero zero but उसका भी यूज़ नहीं एफ़ कैंसिल होता है। और एफ़ ई टू प्लस दूसरा रिएक्शन किसका है? वो दो इलेक्ट्रॉन लेके एफ़ ई बन जाए। तो उसका जो ई नॉट दे दिया था zero point minus zero point three three ये दोनों को ऐड नहीं करना था डायरेक्ट एक्चुअली हम लोग को डेल्टा जी टू लेना होगा। ये एनर्जी ऐड हो सकता है minus two into F into zero point three three minus zero point three three यही है ना? अब ये दोनों को ऐड कर दें। अब ये बन जाएगा F E three plus adding both plus three electron gives out F यही बचा ना? तो यहाँ delta G three will be actually delta G one plus delta G two तो डेल्टा जी थ्री कितना होगा? माइनस यहाँ पे क्या होगा? एन थ्री इंटू ए इसका डेल्टा जी थ्री कितना हो गया? माइनस थ्री यहाँ पे तीन इलेक्ट्रॉन है ना? इंटू एफ़ इंटू ई जो चाहिए हम लोग को। F E three plus F E ऐसे तो इसको इक्वल कर दें। Minus three F E naught F E three plus F E will be equal to delta G naught था तो सब नॉट लिखना। नॉट दिया था क्या सब? हाँ, सब नॉट है तो ये नॉट होगा तो ये भी डेल्टा जी नॉट होगा। स्टैंडर्ड कंडीशन मतलब सब वन मोलर वाले। और यहाँ पे भी ये सब नॉट होंगे फिर।
will be पहले का जो वैल्यू हो गया minus one into F into zero point seven seven plus minus two into F minus zero point three three. अब यहाँ पे माइनस एफ कैंसिल कर दो, माइनस एफ कैंसिल कर दो तो कितना होगा, E naught F E three plus F E two plus equal to zero point seven seven plus two into zero point three three minus zero point three three जो था डिवाइडेड बाई टोटल थ्री आ जाएगा। यहाँ से क्या कैंसिल किया मैंने, माइनस एफ को, माइनस एफ, ये कट करने से और इजी दिखेगा इसलिए कट कर रहा हूँ, ऐसे कट करते नहीं है। तो माइनस एफ कट, कट किया तो क्या हो जाएगा, ये actually N one E one है और ये एन टू ई टू है, N one E one plus N two E two by N three, three नीचे आ गया ना। अपन बीच में फिर से तुम्हारा लाइट चला गया, मिस कर गया, तो उसको एक बार देख लेना, ये तो रिकॉर्डिंग चल ही रहा है अभी। तो E naught F E three plus से एफ ई टू प्लस ये हो जाएगा N one E one plus N two E two by N three, ऐसे भी तो लिख सकते हैं। यदि दो हाफ सेल रिएक्शन को ऐड करके कोई वैल्यू आ जाए, ये जो वैल्यू होगा ई थ्री की बात करें तो ऐसे निकालोगे, और दो हाफ सेल रिएक्शन को सब्सट्रैक्ट करके आएगा तो यहाँ पे माइनस साइन आएगा। ये मेन फॉर्मूला हो गया जब दो रिएक्शन को तुम्हें ऐड करके लाना है, N one E one plus N two E two by N three, और सब्सट्रैक्ट करके लाना पड़ा था N one E one minus N two E two by N three. अभी तुम्हारे प्रैक्टिस पे, जैसे प्रीवियस पेज पे, प्रीवियस पे हम लोग चले जाएं, हाँ ये वैल्यू अब इमेजिन करो कैसा होगा। इमेजिन करोगे तो ये reaction F E three plus gives out F E two plus plus electron, और यहाँ F E two plus plus two electron gives out F E, दोनों ऐड करोगे एफ ई टू प्लस ये कैंसिल होगा, F E three plus F E वाला आने वाला है। कैसे आने वाला है, दोनों को ऐड करके N one E one plus N two E two, दोनों को ऐड करके आ रहा है ना, तो तुम्हें माइंड में सोच लेना होगा बाई एन थ्री। तो जब तुम ये करोगे तो एन वन ई वन कितना होगा, एन वन कितना है यहाँ पे, एक इलेक्ट्रॉन का चेंज है, one into zero point seven seven plus N two. सब बुक्स में ये पूरे पूरे सॉल्व कराएंगे, बट तुम फॉर्मूला से करना। एन टू कितना है यहाँ पर, टू इलेक्ट्रॉन का चेंज है ना, ये होगा टू इंटू ई टू कितना, minus zero point four four divided by N three. N three कितना हो गया टोटल फाइनल में, ये एन थ्री कितना है, थ्री इलेक्ट्रॉन है ना, बाई थ्री।
तो दो रिएक्शन को ऐड करके आए तो प्लस साइन आएगा, सब्ट्रैक्ट करके आए तो माइनस साइन आएगा। N1 क्या था यहाँ पे, ये हो गया N1, कितना है ये 1 इलेक्ट्रॉन, ये हो गया N2 2 इलेक्ट्रॉन, और N3 3 हो गया, N1 E1 plus N2 E2 by N3। इस तरह से तुम्हारा ये कोई भी पार्ट आता है। अब बताओ क्या डाउट है? 0.33 की जगह 0.44 है, कहाँ पर? अच्छा जो अभी लिखा था क्या? हाँ विपुल कहीं पे रॉन्ग लिखा हुआ है। अच्छा अगले पेज पे इसमें दिखेगा 0.44। अच्छा हाँ इसको रिप्लेस कर दो सबको 0.44। इसमें ये सब डेटा को रिप्लेस कर देना 0.44 से, ठीक है। तो ये फॉर्मूला क्लियर हो गया कैसे आएगा। अब इसका यूज करें कि जब दो हाफ सेल से थर्ड हाफ सेल रिएक्शन लिखना होगा तो अब when two half cell reactions are added, when two half cell reactions are added या subtracted to give a third half cell reaction. Third half cell reaction मतलब क्या हो गया, या तो ऑक्सीडेशन या रिडक्शन, यही होगा ना थर्ड हाफ सेल रिएक्शन। तब तुम्हें ये वैल्यू यूज करना है, ई थ्री का value N one E one plus N two E two, या माइनस होगा तो माइनस बाई एन थ्री, ऐसे ये अभी जो किया हम लोगों ने। But when two reactions are added to give a cell reaction, तब क्या करेंगे, when, when two half cell reaction gives cell reaction, then E naught cell, then क्या होगा, N1 will be always equal to N2 equal to N3। इससे जो वैल्यू आएगा ना, ये हर हालत में आ जाएगा E naught cell का value E naught cathode RP minus E naught anode RP दोनों का रिडक्शन पोटेंशियल को माइनस करके आएगा। दो हाफ़ सेल रिएक्शन से एक सेल रिएक्शन आ जाए तो। जैसे कि मान लो कि तुम्हें ये दे दिया मैंने जेड एन से जेड एन टू प्लस या सी यू टू प्लस से ले लो सी यू से सी यू टू प्लस और यहाँ ए जी से ए जी प्लस तो इसका ई नॉट चाहिए तो, तो पूरा सेल रिएक्शन हो गया ना। C U gives out C U two plus plus two electron यहाँ भी जब बैलेंस करना होगा तो two A G plus plus two electron तब तो टू ए जी आएगा ना। ओवरऑल सेल रिएक्शन क्या हो गया? C U plus two A G plus gives out C U two plus plus two A G तो जब यहाँ ई वन लिखोगे तो कितना होगा? माइनस एन एफ़ ई मतलब two into F into E C U से सी यू टू प्लस और यहाँ पे ई टू जब लिखेंगे तो कितना होगा? माइनस टू अगेन टू आ गया, देखो ये। एफ़ ये क्या था? सी यू से सी यू टू प्लस था। यहाँ पे क्या होगा? ए जी प्लस ए जी और ई थ्री जब लिखेंगे तो minus two F E cell और ई थ्री का वैल्यू जब लिखोगे तो E one plus E two होगा, दोनों का ऐड करके आएगा। इससे क्या आ जाएगा सोचो तो। ये फॉर्मूला नोट्स में है नोट्स में नहीं है ये फॉर्मूला। नर्स्ट इक्वेशन शुरू कर दिया क्या? नहीं नर्स्ट इक्वेशन नहीं शुरू किया अपन। फॉर्मूला जहाँ तक नोट्स में बात है उसने नहीं क्वेश्चन के फॉर्म में दे दिया। उसको एक काम करो, इसको फॉर्मूला को लिख लो, क्योंकि बुक में हर जगह ऐसे ही सॉल्व किया उसने, पूरा पूरा इक्वेशन वो लोग लिखते हैं। बट ज़रूरत नहीं है पूरा पूरा इक्वेशन लिखने का, फॉर्मूला बना ले तो बेटर है, फॉर्मूला लिख लो ये जो मैंने डिराइव किया अभी। हाँ तो इस पेज पे जो वो नहीं है, एक ही बात है, स्क्रीनशॉट भी लोगे तो वही चीज ऐड कर दोगे।
हाँ अब बताओ, इसमें क्या आ जाएगा? E three is equal to E one plus E two E three कितना लिखोगे? Minus two F into E cell जो चाहिए था तो माइनस टू एफ़ तो सब में कैंसिल हो गया ना। माइनस टू एफ़ सब में कैंसिल हो गया। ई सेल कितना आ गया तुम्हारा? E naught A G plus A G minus U E C U two plus C U मतलब ये कितना बन जा रहा है? Delta G three equal to delta G one plus delta G two ऐसे किया ना? तो ये हो गया minus two F into E naught cell जो चाहिए था हम लोग को। और ये जो वैल्यू आ गया माइनस टू एफ़ इंटू पहले का कॉपर का ऑक्सीडेशन हो रहा था तो वो क्या बच जाएगा? यू सी यू से सी यू टू प्लस ऐसे ऑक्सीडेशन और दूसरे से ऐड किया है। ऐड किया मतलब वो वैल्यू कितना था यहाँ पे? हाँ वो कितना हो जाएगा? Plus minus two F into E naught वो बन जाएगा तुम्हारा सिल्वर था ना ए जी प्लस ए जी तो यहाँ से टू एफ़ कैंसिल हो गया तो ई नॉट सेल कितना आ गया? ई not C you से C U two plus plus E naught A G plus A G तो ये पहले ही मैंने लिख दिया था। ये लिखा था ना कि जिसका रिडक्शन हुआ उसका आरपी लो, जिसका ऑक्सीडेशन हो गया उसका ओपी ले लो। या फिर इसको ऐसे भी लिख सकते थे E naught A G plus A G minus E naught C U two plus C U E naught cell. तो simply E naught cell is एक ही पार्ट होगा, वो क्या होता है? E naught cathode minus E naught anode और दोनों का क्या लेना तुम्हें? आरपी लेना है रिडक्शन पोटेंशियल तो जब दो हाफ़ सेल रिएक्शन ऐड करके एक सेल रिएक्शन आ जाए तो डेल्टा जी वाला फॉर्म नहीं करेंगे हम लोग, क्योंकि delta N one N two सब इक्वल ही आ जा रहा है। देखो एन वन एन टू जब सब इक्वल आ रहा है तो ऐड करके क्या फ़ायदा है यहाँ पे? इस पार्ट में हुआ क्या यहाँ पे? ये भी तुम्हारा माइनस टू एफ़ आया, यहाँ भी माइनस टू एफ़ आया, यहाँ भी माइनस टू एफ़ आया तो सब तो कैंसिल ही हो जाएगा ना। अब बट दो हाफ़ सेल ऐड करके थर्ड हाफ़ सेल आ जा रहा है तो एन वन एन टू और एन थ्री अलग अलग होंगे, इसलिए ये फॉर्मूला इसमें डायरेक्ट ये N one N two N three cancel होकर E one minus E two वाला फॉर्मूला आ गया था। ये क्लियर हो गया सबको?
ओके, जैसे कि इस क्वेश्चन का फॉर सेल टू वर्क, कौन सा सेल वर्क करेगा? जिसका डेल्टा जी निगेटिव होना चाहिए। डेल्टा जी निगेटिव होगा तो ई सेल क्या होना चाहिए? पॉजिटिव। जिसका भी ई सेल पॉजिटिव होगा वो वर्क करेगा, जिसका ई सेल निगेटिव होगा वर्क नहीं करेगा। क्यों? डेल्टा जी का वैल्यू कितना था? माइनस एन एफ ई ना, ये निगेटिव मतलब ये सेल क्या हो गया? पॉजिटिव ना। तो पूछता है कि ये रिएक्शन होगा क्या सी you plus disproportionate करके सी यू और सी you two plus होगा क्या? ये क्वेश्चन बहुत इंपॉर्टेंट है का, will C you plus disproportionate. यदि सी you plus disproportionate कर रहा है तब क्या होगा? ये तो एक सेल रिएक्शन है, सेल रिएक्शन में क्या होगा? सी you plus से सी you, C you plus से सी you two plus, ऐसे है ना। मतलब तुम्हें क्या चेक करना है, ई सेल पॉजिटिव है कि नहीं। E cell positive then will disproportionate. तो वैल्यू दिया रहता है तुम्हें, ई सेल निकालोगे कैसे? तो ई सेल का जो वैल्यू होता है E naught cathode minus E naught anode, और दोनों का आरपी ही लिखना है। तो यहीं पे लिखने में रॉन्ग होता है, इसलिए आईआईटी बार बार देता है ई not anode RP. कैसे लिख पाएँगे हम लोग? ई not cathode का आरपी कैसे लिखोगे? कैथोड कौन सा है, रिडक्शन किसका हो रहा है वो देखो, C you plus C you is reduction, E naught C you plus C U, यही होगा ना, माइनस ई not RP, ये कितना हो गया नॉट आरपी। इसका भी रिडक्शन लेना होगा तो सी you plus से सी you two plus, but लेना तुम्हें क्या है रिडक्शन। ये जो सी you two plus से सी you plus लेना जरूरी है, यही रॉन्ग होता है, इसको सही से समझ लेना। लेना आरपी है, भले वो सी you plus से सी you two plus जा रहा है, तुम्हें लिखना होगा सी you two plus से सी you plus. इसका मीनिंग मैंने समझा दिया था। और ये दोनों data, both data will be given.
और ये कितना होता है? पॉजिटिव आता है। तो सेल पॉजिटिव होता है तो सेल वर्क करता है। सो सेल वर्क्स तो सी you plus disproportionate कर जाएगा। तो कहीं डिस्प्रोपोर्शनेट वाला ये क्वेश्चन आ जाए तो ऐसे करना है। जैसे आइस सेपरेटेड वाला आता है ना, वैसे डिस्प्रोपोर्शनेट करके ये क्वेश्चन आता है। हाँ मतलब वो कोई भी रिएक्शन कोई भी पार्टिकल डिस्प्रोपोर्शनेट करेगा कि नहीं तो ऐसे लिखने आना चाहिए। इसे नोट कर लो, इस पॉइंट को। वो आगे लिखा रहेगा कि फॉर सेल टू वर्क क्या होता है सेल पॉजिटिव होता है बट यहाँ तो लिख ही लो इतना। हो गया? ले लिया होगा स्क्रीनशॉट ओके अब बात करें हम लोग एल आई प्लस से इलेक्ट्रॉन एल आई सॉलिड था, ऐसे था ना? और F two F two gas two electron ये बन गया F minus gas F minus aqueous यही है ना एल आई प्लस एक्वस तो तुम्हें बताना है एल आई प्लस क्या हो सकता है? हमेशा इलेक्ट्रॉन लेगा तो ये क्या होगा? एल आई प्लस खुद इलेक्ट्रॉन ले रहा है तो रिड्यूस हो रहा है। रिड्यूस हो रहा है ना एल आई प्लस का तो ये एजेंट के रूप में ऑक्सीडाइजिंग एजेंट का काम कर सकता है ना? और लिथियम का एक ही काम है इलेक्ट्रॉन कैप्चर नहीं करेगा, हर हालत में डोनेट करके एल आई प्लस बनेगा। ये एक ही काम कर सकता है रिड्यूसिंग एजेंट यही होगा ना? F2 क्या काम कर सकता है? वो इलेक्ट्रॉन किसी को डोनेट नहीं करेगा, हमेशा अट्रैक्ट करता है। तो उसका काम है खुद रिड्यूस होना मतलब ये क्या काम करेगा? ऑक्सीडाइजिंग एजेंट ये हो गया ऑक्सीडाइजिंग एजेंट और F minus का क्या काम होगा? हर हालत में और इलेक्ट्रॉन नहीं लेगा वो, इलेक्ट्रॉन डोनेट करके F2 जा सकता है तो ये क्या बन सकता है? रिड्यूसिंग एजेंट तो इस पे चार ऑब्जेक्टिव बनते हैं तुम्हें। स्ट्रॉन्गेस्ट ऑक्सीडाइजिंग एजेंट कौन सा होगा?
Weakest oxidising agent, okay ये भी आ गया। Strongest reducing agent, weakest reducing agent, हाँ ओके ऑल सही जा रहा है। तो strongest reducing oxidising agent fluorine लिखोगे ऑब्जेक्टिव में। हाँ, weakest oxidising agent, oxidising agent तो लिथियम कभी था ही नहीं, L I plus oxidising agent हो सकता है। Weakest oxidising agent L I plus बचेगा आयंस में। स्ट्रॉन्गेस्ट रिड्यूसिंग एजेंट कौन सा होगा जिसकी बिल्कुल टेंडेंसी नहीं होगी किसी को रिड्यूस करना, कोई फ्लोरीन ऐसा एफ माइनस, वो इलेक्ट्रॉन किसी को दे ही नहीं सकता। तो फ्लोरीन से एफ टू बनाना होता है ना, तो इलेक्ट्रोलिसिस से बनाते हैं हम लोग, फोर्सफुली इलेक्ट्रॉन पुल करते हैं, तो ये एफ माइनस है। और वीकेस्ट रिड्यूसिंग एजेंट नहीं, उल्टा हो गया ना, नहीं स्ट्रॉन्गेस्ट है, हाँ वीकेस्ट नीचे है, वीकेस्ट यहाँ पे लिथियम था, राइट, और ये वीकेस्ट मतलब एफ माइनस। क्लियर हो गया अभी? इलेक्ट्रोकेमिकल सीरीज से एक पार्ट तो ये क्लियर होता है। ओके, इसमें कोई डाउट आया हुआ है? L I reducing agent intra sodium, okay सबको क्लियर है। हाँ अब बताओ कौन कौन से एलिमेंट हाइड्रोजन को, कौन कौन से एलिमेंट जो होंगे, हाँ जो हाइड्रोजन रिलीज करेंगे, elements which give H2 gas on reaction with what? Dilute acid. Dilute acid मतलब वन मोलर, वन मोलर की बात करें तो जैसे Zn से H2SO4 है ना, गिव्स आउट ZnSO4 और H2 हो गया, तो ये रिएक्शन रेडॉक्स है, इसका ई सेल पॉजिटिव होगा तभी होगा। ई सेल कितना होगा इसका, रिडक्शन किसका, H plus से H2, यही है ना, minus E naught Z N two plus से जेड एन, ये दोनों का आरपी ही लिखना था ना, ये वैल्यू जीरो माइनस ये हो गया minus zero point seven six, ये आ गया zero point seven six volt, तो पॉजिटिव है, मतलब रिएक्शन टेक्स प्लेस।
Zn gives out Zn plus H2SO4 ZnSO4 और H2 बना दिया पहले हम लोगों ने। अब ये पूछना है कि रिएक्शन होगा कि नहीं। रिएक्शन होगा तो ई सेल पॉजिटिव होना चाहिए। ई सेल के लिए हम लोग पास formula E naught cathode minus E naught anode और दोनों का आरपी लिखो। ई नॉट कैथोड कौन सा है? H plus से H2 E naught anode कौन सा है? Zn two plus से Zn तो H plus से H2 क्या हो गया? Zero minus Z N two plus से Zn निगेटिव था, वो टेबल पे जाके देखना होगा तो। Minus zero point seven six था। Electrochemical series page number one one zero पे जाओगे तो। तो ये वैल्यू आ गया zero point seven six volt तब ये रिएक्शन होगा। तो कौन कौन से एलिमेंट है जिसके लिए ई सेल पॉजिटिव आएगा? उसके लिए ई सेल पॉजिटिव आएगा जब ये वैल्यू नेगेटिव हो। यहाँ पे तो निगेटिव वाले कौन से? हाइड्रोजन से ऊपर वाले ही थे ना। तो एलिमेंट जो अबव हाइड्रोजन है, कौन सा होगा? इलेक्ट्रोकेमिकल सीरीज़ में जो हाइड्रोजन गैस से ऊपर है, वो ये एच टू गैस को रिलीज़ करेंगे, बाकी नहीं करेंगे। ऐसे कॉपर करेगा क्या? C U plus H two S O four ये रिएक्शन फिजिबल है क्या? C U S O four plus H two इसका ई नॉट सेल बोलोगे तो कितना होगा? E naught H plus H two minus E naught C U two plus C U नहीं, उल्टा हो गया। हाँ सही था बेटा। हाँ सही किया जा सकता है। ऐसे। तो हो गया ज़ीरो माइनस इसका वैल्यू था zero point three four negative not possible है ना? तो कौन से एलिमेंट्स होंगे? Elements above hydrogen in electrochemical series give H2 gas. यही होगा ना? और जो नीचे होंगे वो नहीं देंगे। तो ऐसा वाला वर्ड तुम लोग शायद पहले से जानते हो ये ऐसा पार्ट बट रिलेशन अब मालूम चला हुआ तुम्हें क्यों? अब तुम्हें मालूम चल गया होगा कि क्यों ऐसा हुआ। पहले तक लर्न किया होगा शायद। हाँ अपन वाई आर you ये सब कुछ भी नोट्स पे नहीं है। मॉड्यूल में देखना है, ये इलेक्ट्रोकेमिकल सीरीज़ का यूज़ है तो आईटी से थोड़ा हट के बोर्ड साइड चला जाता है, इसीलिए नोट्स में नहीं लिखा हुआ। एक बार मॉड्यूल से ये चीज़ पढ़ लेना, इलेक्ट्रोकेमिकल सीरीज़ और उसका यूजेस, इसमें तुम्हें ये दो चीज़ें होगा।
कौन कौन से देंगे एलिमेंट, ये एक ऑब्जेक्टिव के रूप में आ जाता है। नहीं, सीरीज को अप्रोक्सीमेट याद करोगे, उसको बाद में मैट्रिक्स से लर्न कराता हूँ। हाँ।